రాజ్యసభలో మల్లికార్జున ఖర్గే మాట్లాడుతున్నారు. లైవ్లో చూద్దాం.
तो ठीक, ये बात तो और है, लेकिन शेड्यूल कास्ट के लोग जिस दृष्टि से आज इस देश में जी रहे हैं, उसके लिए मैं एक अपना एक शायरी पेश करके मैं अपने भाषण को शुरू करता हूं। जज्बा है शौक शहादत को क्या कीजिए, जज्बा है शौक शहादत को क्या कीजिए, अब तो हमने भी हाथों में ये सर ले लिया। कत्ल होने से आखिरी कब तक डरे, कत्ल होने से आखिरी कब तक डरे, जब कातिलों के मोहल्ले में घर ले लिया। अब तो हमारी हालत ये है, हर जगह, अरे हर जगह ये लोगों का कातिल होता है, खून होता है, उनके बारे में कभी आपने इस हाउस में रोया नहीं, लेकिन जब आपको चाहिए तब आप रोना भी सीखे हैं, हंसना भी सीखे हैं, दूसरों का मजाक उड़ाना भी सीखे हैं। लेकिन अरे मैं एक बार हारा हूं ना, आप 100 बार हारे, don't talk that.
Please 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 please, आप इधर प्लीज
मैं जिंदगी में पहली बार हारा हूं, लेकिन आप हारते ही आए हैं।
प्लीज प्लीज, आप बैठकर आपस में ना बात करें, आप माननीय मंत्री हैं, प्लीज माननीय गोपी, प्लीज प्लीज, आप जो भी कह रहे हैं रिकॉर्ड पे नहीं जाएगा, please माननीय मंत्री ji, please please please, आप बैठे।
नहीं नहीं, बैठे जगह मत कमेंट करो। अच्छा, okay okay okay, thank you very much sir. इस देवेंद्र कुल बिल्लार ये पहले से भी शेड्यूल कास्ट में है और ये जो इस वक्त इनको एक जगह लाया है, मैंने पहले ही बोला कि इसको <clears throat> हम स्वागत कर रहे हैं। लेकिन एक बात <clears throat> हम सबको ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि हमेशा हम शेड्यूल कास्ट को कुछ देना है या शेड्यूल कास्ट के लिस्ट में लाना भी है, तो हम ऐसा समझते हैं कि उनके ऊपर बहुत बड़ा उपकार कर रहे हैं। आप ये नहीं सोचते कि ये जो शेड्यूल कास्ट लिस्ट बना, खासकर अछूतों के लिए, जो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने लड़ा, ये सिर्फ संविधान आने के बाद ही नहीं हुआ रिजर्वेशन का। इससे पहले बाबा साहब अंबेडकर 1919 में जो साउथबर्ग कमेटी थी, उसके सामने उन्होंने अछूतों के बारे में और उनके हकूक के लिए उन्होंने लड़ा। उसके बाद में 1929 में साइमन कमीशन के सामने भी उन्होंने ये बात रखी। उसके बाद राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में 1930, 31 और 32 के तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपने बात को रखकर उन्होंने कहा कि ये जो अस्पृश्य लोग हैं, अनटचेबल्स पर्टिकुलरली, इनके लिए पॉलिटिकल रिजर्वेशंस होना चाहिए, एजुकेशन और में रिजर्वेशन होना चाहिए। इसके लिए उन्होंने लड़ा। लड़ने के बाद फिर 1946 में भी उन्होंने कैबिनेट मिशन के सामने भी ये बात रखी और 1947 में भी कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के सामने उन्होंने पेश किया। इससे पहले ये जो रिजर्वेशन आया, इसको 1932 में महात्मा गांधी जी ये नहीं चाहते थे कि शेड्यूल कास्ट के लोग यानी अछूत लोग अलग से।